Computer और laptop को बाय करने से पहले आपको ये आठ फीचर्स laptop और computer का ज़रूर पता होने चाहिए। जैसे कि सबसे पहले प्रोसेसर प्रोसेसर उसमें कौन सा लगा है तो वो कैसे चेक करते वो हम देख रहे होंगे। RAM कौन सा लगा है, कितने जीबी का RAM लगा है, storage कौन सा है, SSD है या एचडीडी है और कितने जीबी का है। graphic cards कौन सा है, GPU जैसे होता है तो graphic card कैसे चेक करते हैं और उसका साइज़ कैसे पता करना होता। इसके बाद डिस्प्ले, जैसे कि रेजोल्यूशन होती है तो रेजोल्यूशन आपको कैसे चेक करना होता वो भी हम देख रहे होंगे। Next battery life battery life आपको देखना होता है कि बैटरी कितने एमएच है तो बैटरी भी आपको चेक करना होता है। और नेक्स्ट आ रहा है पोर्ट्स तो पोर्ट्स मीन्स के जहाँ पे आप केबल्स वगैरह लगाते हो वो सारे पोर्ट्स आपको खुद चेक करने होते हैं, या कनेक्टिविटी जो होती है वो सारे आपको खुद चेक करने होते कि अगर एक पोर्ट है उसमें केबल लगता है दूसरे में लगेगा या नहीं, तीसरे में लगेगा या नहीं, तो जितने भी जगह दिए गए हैं केबल्स को लगाने के लिए laptop के इनसाइड या computer के इनसाइड वो आपको खुद चेक करने होते हैं। सारे पोर्ट्स आपको चेक करने हैं। नेक्स्ट आ रहा है कीबोर्ड, तो कीबोर्ड में जितने कीज़ हैं वो आपको चेक करने हैं। और ट्रैक पैड या तो जो टच पैड होता है उसमें बटन्स होते हैं वो बटन्स आपको चेक करने हैं, क्या वो बटन काम कर रहे हैं या नहीं, क्या वो टच पैड काम कर रहा है या नहीं, वो भी आपको चेक करने होते हैं। तो कुछ चीज़ें आपको खुद टेस्ट करने होते हैं, जैसे कीबोर्ड और ट्रैक पैड या तो laptop कैसे यूज़ हुआ है, क्या उसका कंडीशन ठीक है या नहीं, वो आपको खुद चेक करना होता है। पोर्ट्स भी आपको खुद चेक करना होता है। बाकी ये ऊपर की चीज़ें ये हम देख रहे होंगे कि आप ये कैसे चेकआउट कर सकते हो, कैसे फाइंड आउट कर सकते हो computer के इनसाइड। तो मेरे पास यहाँ पे laptop है और laptop के इनसाइड ये चीज़ें फाइंड आउट करने के लिए मैं मल्टीपल तरीके आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले दिस पीसी पे राइट क्लिक कर लो, आपके सामने आ जाएगा प्रॉपर्टीज, आल्ट इंटर इसका शॉर्टकट की होगी, आप इस पर क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस का आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। जैसे आपके computer में प्रोसेसर कौन सा है वो बताया जा रहा, तो इस computer में प्रोसेसर लगा है इंटेल कंपनी का, एएमडी होता है और इंटेल होता है, इंटेल बेस्ट माना जाता। बाकी एएमडी भी अगर आप चूज़ करते हो वो भी अच्छा होता है। computer वगैरह के लिए एएमडी यूज़ किया जाता है, लैपटॉप्स के लिए इंटेल, क्योंकि इंटेल ज़्यादा हीट नहीं करता, एएमडी ज़्यादा हीट करता है, तो जो चीज़ें ज़्यादा हीट करते हो उतना ज़्यादा चार्ज खाता है। तो अगर आप laptop चाहते हो तो laptop के इनसाइड इंटेल चूज़ कर लो, अगर computer की तरफ जा रहे हो तो computer में ज़ाहिर बात है चार्ज वगैरह कंसेप्ट होता नहीं है, तो फिर आप वहाँ पे एएमडी के साथ जा सकते हो। तो स्क्रीन साइड यहाँ पे सीरीज़ और जनरेशन दोनों आपको बताया जा रहा है। और इंटेल इंटेल कंपनी है और कोर कोर मीन्स इसका कौन सा यहाँ पे सीरीज़ चल रहा है, जैसे कोर आई और फिर सेवन लिखा हुआ आ रहा है, तो इसका मतलब मेरा जो laptop है वो कोर आई सेवन है। और जनरेशन नेक्स्ट पहला जो डिजिट होगा ये जनरेशन के लिए होता है, तो core i seven nine generation मेरा laptop है और आगे इसका स्पीड बताया जा रहा। और नेक्स्ट इसमें इंस्टॉल्ड RAM मुझे बताया जा रहा है कि इसमें RAM कितना है और कितनी जीबी का है। यहाँ पे system टाइप आपको बताया जा रहा, दो टाइप्स के system टाइप होते हैं, एक होता है बत्तीस बिट का और दूसरा होता है सिक्सटी फोर बिट का। और शायद अब एक लेटेस्ट आ चुका है जो कि एक सौ बिट का होगा। तो जितना आगे होगा ये उतना ही फास्ट आपके computer को चला सकेगा। System टाइप मीन्स कि आपका computer एट the moment कितने बिट में चीज़ों को ट्रांसलेट कर पा रहा है। तो बत्तीस होगा तो बत्तीस बिट में चीज़ों को ट्रांसलेट कर पाएगा, सिक्सटी फोर बिट होगा तो सिक्सटी फोर बिट में चीज़ों को ट्रांसलेट कर पाएगा और एक सौ अट्ठाईस बिट होगा तो एक सौ अट्ठाईस बिट में चीज़ों को ट्रांसलेट कर पाएगा। तो जितना आगे होगा उतना ही आपका computer फास्ट होगा और ट्रांसलेशन ज़्यादा तेज़ करेगा और फास्ट करेगा। और नीचे आपको यहाँ पे इवन विंडो भी बताया जा रहा कि आपने विंडो कौन सी इंस्टॉल की है और इंस्टॉल कब की है वो भी बताया जा रहा और उसका जो डेट वगैरह है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे पता चल जाते हैं। तो ये दिखानी यहाँ पे कैसे आप चेकआउट कर सकते हो प्रोसेसर को, RAM को, system टाइप को और इवन विंडो को। पर यहाँ पे storage डिवाइस आपको नहीं बताया जाता। तो storage डिवाइस पता करने के लिए आप यहाँ पे राइट क्लिक कर लो वापस this PC पे और इसके इनसाइड आपको एक ऑप्शन मिलेगा। तो मैं राइट क्लिक करूंगा, इसके इनसाइड आपको एक ऑप्शन मिलेगा जिसका नाम होगा मैनेज। तो आपने मैनेज पे क्लिक करना है। अब जैसे आपने मैनेज पे क्लिक कर लिया तो एक स्क्रीन और आ जाएगी और इसके इनसाइड आपको ढूंढना है storage को और storage के इनसाइड डिस्क मैनेजमेंट आपने इस पर क्लिक करना है। अब डिस्क मैनेजमेंट पे जैसे आपने क्लिक कर लिया तो इसके इनसाइड आपको ये चीज़ें बताए जाते हैं कि आपके storage कितने हैं, आपने कितने डिस्क लगाए अपने computer में। तो मैंने computer में यहाँ पे दो दो डिस्क लगाए, एक डिस्क जीरो नाम का आ रहा है, दूसरा डिस्क वन नाम का आ रहा है और इसकी कैपेसिटी भी यहाँ पे बताई जा रही है और इससे हमने कितने वॉल्यूम्स या तो कितने पार्टीशंस, कितने डिस्क बनाए हैं वो भी हमें यहाँ पे बताया जा रहा है। तो ये दिखानी यहाँ पे storage डिवाइसेस की, storage डिवाइसेस यहाँ पे पता चल रहा है, पर यहाँ पे ये नहीं बताया जा रहा कि क्या ये एच डी डी है या SSD है। उसके लिए नेक्स्ट स्टेप, तो आप यहाँ पे राइट क्लिक कर लो और आपने टास्क मैनेजर पे क्लिक करना है। टास्क बार पे राइट क्लिक कर लो, टास्क बार का जो खाली एरिया होगा यहाँ पे राइट क्लिक और टास्क मैनेजर, और इसका शॉर्टकट की होगी कंट्रोल शिफ्ट और एस्केप की। तो हम यहाँ पे परफॉर्मेंस पे क्लिक कर रहे होंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको वही सेम चीज़ें बताया जा रहा है, जैसे कि CPU कौन सा है आपके computer में, वही core i seven nine generation Intel company का है और इसका स्पीड ये आ रहा। और नेक्स्ट इसमें मेमोरी कितनी जीबी की लगी है और कौन सी लगी है वो भी हमें यहाँ पे बताया जा रहा। तो इसमें चौंसठ जीबी का RAM लगा है और नीचे हम कितने परसेंट इसे यूज़ कर रहे हैं, कितना यहाँ पे हमने RAM को यूज़ किया है या यूज़ में लेके आ रहे हैं। और इसका स्पीड यहाँ पे बताया जा रहा है, स्लॉट्स बताया जा रहा है। स्लॉट्स मीन्स कि जहाँ पे आप RAM लगाते हो वो मेरे laptop के इनसाइड कितने स्लॉट्स हैं यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि आपके laptop के इनसाइड वो स्लॉट्स चार है और चार के चार यहाँ पे फिल पड़े और अवेलेबिलिटी मिल रही है कि आपके यहाँ पे जो RAM है वो कितनी जीबी रह चुका है या कितनी जीबी रहता है और कितनी जीबी इस वक्त आप उसे यूज़ कर रहे हो। सेवन जीबी हम यहाँ पे यूज़ कर चुके हैं अपने RAM को और फिफ्टी फाइव जी बी यहाँ पे रह रहा है हमारा RAM. और नीचे और भी यहाँ पे आपको information दी जाती है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे डिस्क। तो डिस्क में आपको पता चल रहा है यहाँ पे सामने लिखा हुआ आ रहा है कि ये एच डी डी है और एच डी से आपने कितने ड्राइव बनाए, तीन ड्राइव बनाए। नीचे आ जाओ, इसकी कैपेसिटी आपको बताया जा रहा और इसका टाइप आपको बताया जा रहा कि ये एच डी डी है और ये उसका जनरेशन और वर्जन आ रहा होगा। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे डिस्क वन और डिस्क वन में आपको बताया जा रहा है कि ये SSD है, उससे दो ड्राइव बनाए गए, एक सी और दूसरा जी, और ये उसका वर्जन। और बॉटम में आओगे तो यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि इसका टाइप क्या है, SSD है और इसकी कैपेसिटी क्या है वो भी आपको यहाँ पे बताया जा रहा। बाकी आपको यहाँ पे स्पीड वगैरह भी पता चल जाता है। और नेक्स्ट इथरनेट, वो केबल जिसके थ्रू आप वाईफाई कैप्चर करते हो वो मैंने इसमें नहीं लगा, इसलिए यहाँ पे ज़ीरो आ रहा है वो system. और नेक्स्ट आ रहा होगा वाईफाई, तो वाईफाई मैं इस वक्त यूज़ नहीं कर रहा, पर हाँ हम यहाँ पे वाईफाई कनेक्ट कर चुके हैं अपने laptop के साथ और कुछ इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ पे मिल रही होगी। और नेक्स्ट आ रहा है GPU graphic card. तो अगर आपको क्वालिटी बेहतर चाहिए होगी अपने laptop का गेमिंग के लिए, मूवीज़ वगैरह के लिए, एडिटिंग के लिए, ग्राफिक एडिटिंग, वीडियो एडिटिंग के लिए, तो GPU बेस्ट होता है आपके लिए। तो यहाँ पे GPU मुझे दो दिख रहे होंगे, एक GPU ज़ीरो और दूसरा GPU वन। तो ये वाली जो GPU है ये इंटेल की तरफ से मिल रहा है मुझे। तो इंटेल मीन्स जो CPU आप computer में लगा चुके हो वही इंटेल CPU है और उसी की तरफ से मुझे यहाँ पे ये GPU मिल रहा है। और ये GPU शेयर हो रहा है और जगह ले रहा है कहाँ से, मेमोरी से। मेमोरी क्या होता है, ये आपका RAM. तो ये RAM से इस वक्त जगह ले रहा है, पर ये एक्चुअल आपका GPU नहीं होता। एक्चुअल GPU ये होता है। तो GPU वन पे हमने क्लिक कर लिया तो इसमें बताया जा रहा, तो इसमें हमें बताया जा रहा एनवीडिया क्वाड्रो। और नेक्स्ट आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिल रहा होगा कि आपके computer के इनसाइड या laptop के इनसाइड कितनी जीबी का GPU पड़ा है। तो चार जीबी का GPU पड़ा है और इस वक्त यूज़ कितना हो रहा है, 0.5%। बाकी वापस GPU मेमोरी यहाँ पे दिखाया जा रहा है जो कि कंबाइन होकर आपको मिल जाता है RAM से, और फिर वो GPU बताया जाता है जो लिया गया है, शेयर किया गया है RAM से। तो यहाँ पे भी ऑलमोस्ट आपको सारे डिटेल्स ए टू जी मिल जाता है। पर इसको ओपन करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट एस्केप की अगर आप प्रेस करते हो तब भी आपके सामने यही स्क्रीन परफॉर्मेंस की तरफ आपने जाना होगा। इसके अलावा आप विंडो प्लस आर की प्रेस कर लो। विंडो प्लस आर की प्रेस करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना होगा D X D I A G. तो ये रनर है, ये रन करेगा आपका ये वाला कमांड। तो आपने टाइप करना है D X D I A G और ओके पे क्लिक करना है। यहाँ पे भी आपको ऑलमोस्ट सारे मालूमात मिल जाते हैं आपके laptop या तो system के हवाले से। तो थोड़ा सा वेट करना है, ये आपके सामने विंडो रिप्रेजेंट कर लेगा कुछ देर में। तो यहाँ पे विंडो आ चुका है, इसमें भी आपको ऑलमोस्ट सारे डिटेल्स मिल जाते हैं। तो यहाँ से भी आप अपने laptop computer के हवाले से चीज़ें चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे मेमोरी एमबी में बताया जा रहा है, आपको इसे कन्वर्ट करना होगा जीबी में। तो यहाँ पे भी ऑलमोस्ट आपको सारे डिटेल्स मिल जाते हैं। एक और तरीका सीखते हैं, तो आप यहाँ पे क्लिक करके सर्च कर ले सीएमडी, विंडो बटन पे क्लिक करना है और सीएमडी को रन करना है। तो आप यहाँ पे सिंपल टाइप कर ले system इन्फो। तो हम यहाँ पे टाइप कर रहे होंगे system इन्फो। तो कुछ देर में ये लोड करके आपको system का टोटल ए टू जेड जो भी इंफॉर्मेशन होगा वो सारा आपको यहाँ पे मिल रहा होगा। यहाँ पे चीज़ें कुछ ज़्यादा डिटेल में होते हैं तो इसलिए मैं हाइड कर रहा हूँ यहाँ पे, पर आप आराम से इन्हें रीड कर लो तो आपको ए टू जेड आपके computer का जो मदरबोर्ड का वर्जन है इवन वो भी पता चल रहा होता है। तो यहाँ पे बहुत ही डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन दिया जाता आपके laptop और computer के हवाले से। एक और तरीका इसे रन करने का, तो आप विंडो बटन पे क्लिक करके यहाँ पे सर्च कर लो system information, इंटर कर लो तो ये system information यहाँ पे भी आ रहा होगा।
वन लास्ट तरीका के प्रॉपर्टीज़ को या स्पेसिफिकेशन को चेक करने के लिए आप जाओगे यहाँ पे कंट्रोल पैनल की तरफ। तो कंट्रोल पैनल और इसके इनसाइड आपको यहाँ पे मिल रहा होगा system. तो यहाँ पे system पे क्लिक कर लो। क्लिक करने के बाद यहाँ पे भी आपको वही सेम इन्फॉर्मेशन जो राइट क्लिक और प्रॉपर्टीज़ की तरफ से आप फाइंड आउट करते हो, यहाँ पे भी वो चीज़ें आपको मिल रहे होंगे। तो बैटरी का हेल्थ पता करने के लिए कि उसकी कैपेसिटी क्या होगी, कितनी एम एच की बैटरी है आपके laptop में, तो उसके लिए हमने एक दफ़ा फिर सी एम डी रन करना होगा। तो हम लिखेंगे सी एम डी और इंटर। तो बैटरी का हेल्थ पता करने के लिए कि बैटरी कितनी एम एच की है या बैटरी का रिपोर्ट निकालने के लिए सी एम डी में आपको सर्च करना होगा पावर और सी एफ जी, आपको ये लिखना होगा, फिर स्पेस और एक बार फॉरवर्ड स्लैश और इसके बाद आपको यहाँ पे लिखना होगा बैटरी और रिपोर्ट आपने लिखना होगा battery report और इंटर करोगे तो ये आपको कह देगा कि रिपोर्ट सेव हो चुका है इस वाले लोकेशन पे। आपको सिंपल इस लोकेशन पे जाना है। तो चलो देखते हैं क्या बैटरी का रिपोर्ट हमें मिलेगा। तो दिस पीसी की तरफ जाना है और लोकल डिस्क सी की तरफ जाना है, यूजर्स की तरफ जाना है और यहाँ पे जो यूज़र मैं यूज़ कर रहा हूँ नसीब खान है। नीचे आओगे तो battery report हमें मिल रहा होगा, डबल क्लिक करना है इस पर। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे बैटरी का टोटल रिपोर्ट आपको मिल जाएगा। तो इवन हमें यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपका जो बैटरी डिज़ाइन किया गया है वो ninety thousand M W H, design किया गया है, पर फुल चार्ज इस वक्त जो हो सकता है ये बयासी हज़ार दो सौ नब्बे एम डब्ल्यू एच ये चार्ज हो सकता है। और साइकिल काउंट यहाँ पे बताया जा रहा और इसका जो नेम वगैरह है, मैन्युफैक्चरिंग है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे पता चल जाते हैं। बाकी रिसेंटली यूज्ड बैटरी को कहाँ कहाँ पे कैसे यूज़ किया गया वो भी मुझे यहाँ पे बताया जा रहा और ऊपर यहाँ पे कुछ मज़ीद इंफॉर्मेशन आपको बताया जा रहा है। तो कुछ इस तरह से आप अपने computer के स्पेसिफिकेशन चेक कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ नेक्स्ट टाइम आप धोखा भी नहीं खाओगे और आराम से आप अपने computer के जितने भी स्पेसिफिकेशन है वो चेकआउट कर सकते हो।